सर्दी के मौसम में हम सभी को ब्लैंकेट्स में लिप्टे रहने का मन करता है पर भालू को ऐसा नहीं करना परता जैसा कि अब जानते हैं कि भालू जैसे जानवर हाइबरनेशन करते हैं यानि पूरी सर्दी में सोते रहते हैं पर क्या आपने कभी सोचा है कि ये जानवर बिना खाए इतने महीनों तक जिंदा रहकर कैसे सो जाते हैं। दरसल भालू छिपकली आदि ये सब जानवर ठंडे खून वाले जानवर होते हैं। इन जानवरों के पास brown edipose tissues होते हैं। कुछ इसी तरह हमारे पास white edipose tissues होते हैं। फास्टिंग के दौरान इनी tissues की वज़ा से हम खाना खाए बीना रह लेते हैं। वैसे ही brown edipose tissues में mitochondria की मात्रा जादा होते हैं। हाइबरनेशन के दौरान ये tissues activate हो जाते हैं। में मुझूद mitochondria fats को burn करके गर्माहाट और energy बनाता है। जिससे इन जानवरों को खाने की जरूरत परती ही नहीं।